दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा का विधानसभा चुनाव आ गया है और इस समय अगर आप देखें तो चारों तरफ जो है चुनावी रुत है, चुनावी हवाएं हैं। हर व्यक्ति चाहे वो राजनीति से जुड़ा हुआ है या नहीं, मैं आपको बता दूं क्योंकि हमारे देश के अंदर खासकर हरियाणा जैसे प्रांत के अंदर राजनीति व्यक्ति के खून में रची बसी है। चाहे कोई व्यक्ति पॉलिटिशियन है, चाहे उसका पॉलिटिक्स में कोई रिश्ता है, नाता है या नहीं, लेकिन वो आपको राजनीतिक चर्चा करता जरूर दिखाई देगा। गांव की पगडंडी पर चलने वाला किसान आपको ये कहता सुनाई दे जाएगा, भैया आप कहता हो बाकी हवा चल रही है। इवन आप जाएं तो छोटी दुकान पर, छोटी रेहड़ी पे बात करने वाला व्यक्ति जब फल तोड़ रहा होगा, आप उससे पूछ लें कि हवा क्या है, तो हो सकता है कि आपको अपने पूरे इलाके का समीकरण बता दे कि कहां क्या चल रहा है। इसलिए आप ये मान करके चलें कि राजनीतिक हवाएं जो हैं हरियाणा की जनता के अंदर काफी रची बसी हैं। चुनाव को लेकर के हर व्यक्ति के अंदर में कोई ना कोई उत्साह, उमंग और जोश होता है। नेताओं में तो होता है, समर्थकों में भी होता है। और समर्थकों के बीच ये चर्चा होती है कि उनके जो नेता हैं, उनके जो जिनको वो अपना रोल मॉडल मानते हैं, जिनको वो अपना नुमाइंदा देखना चाहते हैं, आखिर उसकी टिकट का क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, कहाँ बात बन सकती है, कहाँ बात रुक सकती है, ये तमाम बातें चर्चाएं में हैं। अगर मैं आपसे बात करूं तो पिछले चुनाव के दिनों में जो हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, वो हर चुनाव में एक बात करते रहे हैं कि भाई ये घोर परिवारवादी लोग यानी कि विपक्षी दलों के लिए। लेकिन कई बार ऐसा होता है दोस्तों कि व्यक्ति को अपने फैसले बदलने पड़ते हैं और कुछ ऐसा ही अब की बार भारतीय जनता पार्टी में है, जिसके अंदर ये बात चल रही है कि भारतीय जनता पार्टी अपने बड़े नेताओं, कद्दावर नेताओं, चाहे उनमें सांसद हैं, चाहे उनमें बड़े कद्दावर नेता हैं, पूर्व विधायक विधायक हैं, उनकी संतानों को विधानसभा चुनाव में ला सकती है। और इन्हीं नामों में चर्चा में एक नाम है फरीदाबाद के सांसद krishanpal gurjar का, krishanpal gurjar के बेटे Devendra Chaudhary का, फरीदाबाद नगर निगम के निवर्तमान डिप्टी मेयर यानी कि वरिष्ठ उप महापौर नगर निगम फरीदाबाद के Devendra Chaudhary के बारे में चर्चा है कि Devendra Chaudhary को अब की बार भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़वाने जा रही है, चुनाव लड़वा सकती है। राजनीतिक लोग तो ये कहते हैं कि Devendra Chaudhary के नाम पर लगभग मोहर लग चुकी है। राजनीतिक लोग तो ये बताते हैं कि Devendra Chaudhary का नाम लगभग तय है, लेकिन तय कौन सी सीट पर है, Devendra Chaudhary को चुनाव कौन सी सीट पर लड़वाया जाएगा, चर्चा इसको लेकर ज्यादा है। और चर्चाओं में तीन नाम हैं, फरीदाबाद की तीन विधानसभाएं जिन पर चर्चा चल रही है और लोग आपसी बातचीत में कहते हैं कि krishan pal का लाल कहां करेगा कमाल, यानी कि krishan pal के लाल को, krishan pal के बेटे को, Devendra Chaudhary को कौन सी विधानसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी लड़ा सकती है। और krishanpal gurjar भी जरूर देख रहे होंगे कि उनके बेटे के लिए मुफीद सीट कौन सी है।
क्योंकि पहला चुनाव होगा विधानसभा का बेटे का, और पहला चुनाव ठीक ठाक बैठ जाए, वो चुनाव ठीक निकल जाए, इसके लिए ज़रूरी है होमवर्क सारे हो रहे होंगे। वो सीट कौन सी हो जिस पर चुनाव आराम से बने, जिस पर पार्टी आला कमान के अंदर ज़्यादा मोल भाव ना करना पड़े, बात बन जाए। आप मोल भाव को अन्यथा ना लें। मोल भाव का मतलब ये भी हुआ करता है कि किसी भी सीट के लिए अपना पक्ष अच्छे से रखना। तो कौन सी सीट के लिए पक्ष रखा जाए जिस पर बात बन जाए। जो मैंने आपको बताया कि आजकल फरीदाबाद के अंदर राजनीतिक लोग चर्चा करते हैं कि krishan pal का लाल कहाँ करेगा कमाल, तो वो तीन सीटें हैं फरीदाबाद की जिन पर बात चल रही है कि इनमें से किसी एक सीट पर krishanpal gurjar के बेटे devendra chaudhary को विधानसभा का टिकट मिल सकता है। मैं आपको बताऊंगा वो तीनों सीटें और बताऊंगा वहां का राजनीतिक समीकरण क्या है, किस लिहाज से बात बन सकती है और वहां के उसके पीछे सारा जो है आकलन क्या है। हालांकि फरीदाबाद लोकसभा में krishanpal gurjar का अगर मैं ये कहूं कि सिक्का चलता है, डंका बजता है उनका, तीसरी बार लोकसभा चुनाव जीत करके krishanpal gurjar ये संदेश तो दे चुके हैं कि उनके कोई आसपास भी नहीं है। और इसको हम नहीं कह रहे, आप इसे अगर देखें तो आप समझ सकते हैं कि तीन लोकसभा चुनाव, 2014 का लोकसभा चुनाव वो बड़े अंतर से जीते, 2019 का चुनाव वो बहुत बड़े और बड़े अंतर से जीते, और 2024 का चुनाव जब 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी थी, जब तमाम बातें थी, राजनीतिक क्षेत्रों में चर्चा थी कि अब की बार krishanpal gurjar फंस गए हैं, लेकिन फिर भी पौने दो लाख वोटों के आसपास चुनाव जीत करके उन्होंने अपनी मजबूत मौजूदगी का एहसास करा दिया। इसलिए मैं कह रहा हूं कि फरीदाबाद की सभी सीटों पर डंका तो बजता है, लेकिन वो तो तीन सीटें जो devendra chaudhary के लिए मुफीद हो सकती हैं वो हैं तिगांव विधानसभा सीट, दूसरी है वो फरीदाबाद की एन I T 86 विधानसभा सीट, और तीसरी है फरीदाबाद की ही बड़खल विधानसभा सीट। तिगांव विधानसभा सीट पे अगर आप जाएं, मैं आपको बताता चलूं, ये तीनों विधानसभा सीटें जो हैं, ये तीनों विधानसभा सीटें कहीं ना कहीं krishanpal gurjar का जो पुराना विधानसभा क्षेत्र था मेवला महाराजपुर, वहां से निकल करके बनी है। तिगांव विधानसभा से krishanpal gurjar खुद 2009 के चुनाव में विधायक बने थे, 2009 में विधायक का चुनाव जीते थे। जो दूसरी विधानसभा सीट है एनआईटी, वो भी मेवला महाराजपुर से, और जो बड़खल विधानसभा है वो भी मेवला महाराजपुर से निकल करके बनी हुई है। अब सबसे पहले बात करें तो तिगांव की। तिगांव विधानसभा के लिए 2014 के चुनाव में भी, 2019 के चुनाव में भी, इन दोनों चुनाव में krishanpal gurjar अपने बेटे devendra chaudhary के लिए टिकट की इच्छा रखते थे। लेकिन क्योंकि उस समय तक भारतीय जनता पार्टी में फॉर्मूला बड़ा क्लियर था, न केवल krishanpal gurjar बल्कि किसी भी नेता के जो मौजूदा सांसद थे, आप एक केवल एक देख सकते हैं तो केवल चौधरी बीरेंद्र सिंह का परिवार जो आज भाजपा में नहीं है, केवल उस परिवार को दो टिकटें मिली थी। इसके अलावा पूरे हरियाणा के अंदर और कोई राजनीतिक परिवार ऐसा नहीं था कि जिसको कंसीडर भी किया गया हो। और वो जो दो सीटें मिली थी वो भी उनमें से आप माने तो चौधरी बीरेंद्र सिंह राज्यसभा मेंबर हुआ करते थे, उन्होंने अपनी राज्यसभा की मेंबरशिप छोड़ी और उसके बाद में उनके बेटे को राज्यसभा की मेंबरशिप की जगह टिकट दिया गया लोकसभा का हिसार से, ब्रिजेंद्र सिंह को। और तीसरा जो हुआ वो चौधरी बीरेंद्र सिंह की धर्मपत्नी प्रेमलता को टिकट मिला उचाना से, क्योंकि उचाना में पार्टी के पास कोई कैंडिडेट ही नहीं था। अब मैं आपसे बात वापसी कर रहा हूं फरीदाबाद की, जो मैं आपको बता रहा था कि केवल चौधरी वीरेंद्र सिंह के परिवार के अलावा पूरे हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी ने अपने किसी भी नेता के बेटे बेटी, उनके स्वजन परिजन को टिकट नहीं दिया था। इसलिए मैं कह रहा हूं कि 2014 और 19 ये दोनों चुनाव में कृष्णपाल गुर्जर और उनका बेटा जो Devendra Chaudhary के लिए टिकट की मांग थी वो पूरी नहीं हुई। 2024 के लिए मैंने आपको पहले ही बताया कि ये बात चल रही है कि बड़े नेताओं के स्वजनों, परिजनों, इनके रिश्तेदारों को, बेटे बेटियों को इनको चुनाव लड़ाया जा सकता है। तो इस लिहाज से तिगांव विधानसभा सीट, क्योंकि कृष्णपाल गुर्जर चुनाव लड़े हैं, लेकिन यहाँ दिक्कत ये है कि यहाँ पर लगातार दो बार चुनाव राजेश नागर लड़े हैं। 2019 के चुनाव में राजेश नागर विधायक बन गए थे और 2014 में वो कुछ वोटों से हार गए थे। राजेश नागर की भी पैरवी ठीक ठाक है, लेकिन तिगांव विधानसभा पर कृष्णपाल गुर्जर का दावा अभी कमजोर नहीं है। आप इसे मान करके चलें कि ये ठीक है कि राजेश नागर वहां से विधायक हैं, इसके बावजूद भी Devendra Chaudhary का दावा वहां पर पूरी मजबूती से चल रहा है। दूसरी विधानसभा सीट, दूसरी मैंने आपको बताया फरीदाबाद की एनआईटी 86। एनआईटी विधानसभा सीट ऐसी है जहां पर भारतीय जनता पार्टी आज तक कभी चुनाव नहीं जीती। जब से ये सीट अस्तित्व में आई है, 2009 का पहला चुनाव हुआ, 2014 का दूसरा चुनाव हुआ, 2019 का तीसरा चुनाव हुआ। 2009 में यहाँ से पंडित शिवचरण शर्मा जीते, 2014 में यहाँ से नगेंद्र भड़ाना जीते इंडियन नेशनल लोकदल के टिकट पर, और 2019 में यहाँ से चुनाव जीते नीरज शर्मा कांग्रेस के टिकट पर। पिछले काफ़ी दिनों से चर्चाएं हैं कि फरीदाबाद एनआईटी सीट पर Devendra Chaudhary का टिकट कंफर्म हो सकता है, उनको टिकट मिल सकता है। लेकिन यहाँ पर जो दिक्कत है वो ये है कि नगेंद्र भड़ाना फिर भी चुनाव मैदान में होंगे। अगर नगेंद्र भड़ाना चुनाव मैदान में होंगे तो फिर माइनस प्लस जब किया जाएगा, कैलकुलेशन जब की जाएगी वोटों की, तो फिर कहीं ना कहीं ये बात आ जाती है खतरा ना हो। लेकिन जिस प्रकार का चुनाव परिणाम 2024 का भी लोकसभा का रहा, महेंद्र प्रताप जी जो कांग्रेस के कैंडिडेट थे उनका अस्तित्व वर्चस्व बहुत ज़्यादा था एनआईटी सीट पर, लेकिन इसके बावजूद वो 40-42 हजार के वोट के बड़े अंतर से यहाँ से हारे। और कृष्णपाल गुर्जर के बारे में आप ये कह सकते हैं, मैं आपको एक बात जोड़ दूं, मैंने एक बार पहले भी आपको बताया था कि लोकसभा चुनाव के दौरान एक दिन मेरी Devendra Chaudhary से बात हो रही थी, तो वो इतने कॉन्फिडेंट थे, उन्होंने कहा था कि एनआईटी का विधानसभा चुनाव का जब परिणाम आएगा लोकसभा में, यानी कि जो 4 जून को मतों की गिनती हुई, उसके लिए उन्होंने पहले ही कहा था कि एनआईटी का रिजल्ट देख करके देवेंद्र, जो नीरज शर्मा है विधायक, ये Devendra Chaudhary ने कहा था कि नीरज शर्मा के पैरों की जमीन खिसक जाएगी, वही हुआ। इतने बड़े मार्जिन से कृष्णपाल गुर्जर चुनाव जीते और इसमें आप मान सकते हैं कि Devendra Chaudhary की बड़ी मेहनत थी।
इसलिए उनका दावा वहां भी पूरा मजबूत है। तीसरी विधानसभा तीसरी विधानसभा है बड़खल। बड़खल विधानसभा को लेकर के पिछले दिनों चर्चाएं शुरू हुई। ये चर्चाएं चली कि क्या बड़खल विधानसभा से Devendra Chaudhary टिकट की दावेदारी हो सकती है, उनको चुनाव लड़ाया जा सकता है। हालांकि कहा यह जाता है कि बड़खल विधानसभा सीट पंजाबी बाहुल्य है। 2009, 2014, 2019 तीनों चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने सीमा त्रिखा को टिकट दिया। सीमा त्रिखा जो है वो पंजाबी कम्युनिटी से आती हैं, पंजाबी ब्राह्मण। और यहाँ पर तीनों चुनाव में जो सामने थे वो चौधरी महेंद्र प्रताप का परिवार था। 2009 में चौधरी महेंद्र प्रताप खुद चुनाव लड़े थे और चुनाव जीत गए थे, हुड्डा पार्ट टू की सरकार में वजीर रहे थे। 2009 के बाद 2014 का चुनाव आया तो 2014 के चुनाव में भी महेंद्र प्रताप कैंडिडेट थे कांग्रेस के, लेकिन वो सीमा त्रिखा से चुनाव हार गए, भाजपा की लहर थी। 2019 का चुनाव आया तो 2019 के चुनाव में महेंद्र प्रताप के बेटे विजय प्रताप कैंडिडेट हुए, लेकिन विजय प्रताप भी चुनाव हार गए, थोड़े वोटों से हारे लेकिन चुनाव हार गए सीमा त्रिखा से। अब जो चुनाव चल रहा है 2024 का, सीमा त्रिखा के बारे में भारतीय जनता पार्टी के इंटरनल सूत्र बताते हैं कि उनकी एंटी इनकम्बेंसी की रिपोर्ट बहुत ज़्यादा है। सीमा त्रिखा के मुकाबले भारतीय जनता पार्टी का टिकट मांगने वाले भी काफ़ी सारे लोग हैं जो कहते हैं कि उनका वहाँ दावा बनता है। और जो मैं आपको बता रहा था कि सीमा त्रिखा के लिए ये बात काफ़ी अब तक अब की बार है कि इस चुनाव में, क्योंकि वो 10 साल से mla लगातार हैं, पिछले चुनाव का मार्जिन भी काफ़ी कम रहा था, इस चुनाव में उनको दिक्कत हो सकती है। हालांकि यहाँ पर जो टिकट की इच्छा रखने वाले, टिकट मांगने वालों में धनेश अदलखा भी हैं। धनेश अदलखा कृष्णपाल गुर्जर के नवरत्नों में शामिल हैं, लेकिन अगर कहीं Devendra Chaudhary का नाम आया तो फिर धनेश अदलखा भी सरेंडर कर देंगे या ये बोल देंगे कि उन्हें कोई दिक्कत नहीं। और इसके साथ साथ आप मान करके चलें कि फिर जो बाकी जो कैंडिडेट हैं भारतीय जनता पार्टी के, चाहे वो राजन मुथरेजा हैं, चाहे वो वोरा हैं, मतलब उनको भी कहीं मनाया जा सकता है, समझाया जा सकता है। और जो मैं आपसे कह रहा था कि चर्चा क्यों चली है, लोकसभा चुनाव के अंदर जो चुनाव परिणाम रहा उसमें बड़खल विधानसभा में, क्योंकि बड़खल विधानसभा चौधरी महेंद्र प्रताप और विजय प्रताप का अपना गढ़ था, अपना क्षेत्र था, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर krishan pal gurjar बड़े अंतर से चुनाव जीते थे। और उसके बाद से चर्चा चल पड़ी कि लोकसभा चुनाव के बाद क्या विधानसभा चुनाव में दोनों बड़े नेताओं के जो पुत्र हैं, क्योंकि आप ये देखें कि चौधरी महेंद्र प्रताप और krishan pal gurjar, इनका जो राजनीतिक वैर है, वैर नहीं कह रहा हूं, राजनीतिक लड़ाई, वो आज की नई नहीं है। 1996 से लेकर के इनकी पॉलिटिकल लड़ाई चल रही है। 1996 का पहला चुनाव krishan pal gurjar लड़े थे मेवला महाराजपुर से और उन्होंने चौधरी महेंद्र प्रताप को हराया था। उसके बाद 2000 का चुनाव था, 2000 के चुनाव में भी krishan pal gurjar लड़े थे भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर, उन्होंने उस समय भी krishan pal gurjar ने चौधरी महेंद्र प्रताप को हराया था मेवला महाराजपुर सीट से।
2005 का चुनाव थोड़ा सा कृष्णपाल गुर्जर पीछे रह गए थे, वो हार गए थे और महेंद्र प्रताप जीत गए थे। लेकिन हालांकि 2009 के बाद में इनका राजनीतिक आमना सामना नहीं हुआ, क्योंकि 2009 में कृष्णपाल गुर्जर ने तिगांव की राह पकड़ी और महेंद्र प्रताप आ गए बड़खल। 2014 में कृष्णपाल गुर्जर सांसद बन गए और इधर महेंद्र प्रताप जी विधानसभा का चुनाव हार गए। 2019 का चुनाव आते आते कृष्णपाल गुर्जर फिर लोकसभा चुनाव की राह पर थे, फिर सांसद बने, तो महेंद्र प्रताप जी ने राजनीति से संन्यास लिया और उनका बेटा चुनाव में हार गया। 2024 के लोकसभा चुनाव में कृष्णपाल गुर्जर और महेंद्र प्रताप फिर आमने सामने हुए। और अब एक चर्चा ये भी है कि क्या इन दोनों के, यानी कि महेंद्र प्रताप और कृष्णपाल गुर्जर के बेटे आमने सामने हो सकते हैं। इसलिए मैंने आपसे कहा कि बड़खल विधानसभा भी सीट हो सकती है, क्योंकि बड़खल विधानसभा शहरी सीट है, पंजाबी बाहुल्य मतदाताओं के अंदर कृष्णपाल गुर्जर का और भारतीय जनता पार्टी का अपना वर्चस्व है। गुर्जर मतदाता भी यहाँ बड़ी संख्या में है, उन पर कोई सेंधमारी की जरूरत है नहीं और साबित तो वो 2024 के लोकसभा चुनाव में बड़खल में कर ही चुके हैं। तो हमने जो आपको बताया कि कृष्णपाल गुर्जर के जो लाल है वो इन तीन सीटों पर कमाल कर सकते हैं, आप इनसे बात से कितना सहमत हैं? आपको क्या लगता है कि कृष्णपाल गुर्जर के बेटे को भारतीय जनता पार्टी का टिकट मिलेगा या नहीं, और अगर मिलेगा तो फिर वो सीट कौन सी होगी, तिगांव, एनआईटी या बड़खल? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।